Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज आप लोगों को xen crypto के प्राइस के अंदर काफी बड़ी एक उछाल देखने को मिली होगी। लगभग लास्ट 24 आवर के अंदर xen crypto में 30% की बुलिश रिकवरी है और आईएनआर में डॉट के बाद ट्रिपल जीरो में 28 की सीरीज, और ये सीरीज लास्ट 24 आवर के अंदर 31 तक जा चुकी थी। इस टाइम पर वापसी होकर 28 है। अब ऐसी सीरीज को बढ़ते हुए अगर आप लोग लगातार देखना चाहते हो तो आपको xen crypto का एग्जैक्ट पोटेंशियल आज की डेट में इस मार्केट में समझना होगा, और वो समझने के लिए एक बार इस वीडियो को पूरा ध्यान से सुनिएगा। देखिए, xen crypto एक ऐसा प्रोजेक्ट जो जीरो minting से स्टार्ट हुआ, और minting एक ऐसा कंसेप्ट है जिससे सप्लाई इंक्रीज होती है। लास्ट वीडियो में mint करना कैसे है by using Polygon chain, by using any kind of chain you want, आपको एक प्रॉपर वीडियो में समझ आ जाएगा। आप मेरी लास्ट वीडियो भी देख सकते हैं। इस वीडियो में mint कैसे करना है इसके ऊपर बात नहीं करेंगे, बट क्या फैक्टर्स है जिसकी वजह से xen में लास्ट 24 our में 30% से ज्यादा की बुलिश रिकवरी आई है, उन फैक्टर को जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने हो सकता है xen crypto को बाय भी कर लिया हो। और सबसे बड़ी खुशखबरी, अब तो हमारी इंडियन एक्सचेंज Sun Crypto पर xen crypto की भी लिस्टिंग हो चुकी है। So that's the best news for Indian community कि अगर आप लोग xen crypto को इंडियन कम्युनिटी या इंडियन एक्सचेंज से बाय करना चाहें तो Sun Crypto आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन बन चुका है। अगर अभी तक Sun Crypto को यूज नहीं किया, please use with my referral code. My referral code is 191312। Video के डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड लिंक भी है और मेरा referral code 191312, please use it and buy the most most ambitious project of 2022 Zen crypto. अब एग्जैक्टली हम बात करते हैं इसके प्राइसिंग फैक्टर के बारे में। देखिए, आप सब लोग जानते हैं xen crypto minting के साथ साथ अब एक नया कंसेप्ट इंट्रोड्यूस करने की तैयारी में है, वो होगा XENFT और you can say Zen NFT। Okay, अब ये NFT exactly है क्या, सबसे पहले आपको ये समझना है। ये है xen crypto के फाउंडर jack levin और उनका ऑफिशियल प्रोफाइल। सबसे पहले आप ये देखिए, दिसंबर 3 को इन्होंने एक ट्वीट किया था और उसको पिन करके रखा हुआ है, क्योंकि ये एक ऐसा ट्वीट है, अगर आप इस ट्वीट को समझ गए तो डेफिनेटली आप xen crypto के पूरे पोटेंशियल को आने वाले टाइम में समझ जाएंगे। यहां पर देखिए, इन्होंने बोला कि ये कुछ अलग-अलग टाइप की सीरीज की एनएफटीज को लॉन्च करेंगे। ओके, पहली जो इनकी सीरीज है वो है apex x unicorn series. Okay, इसका नाम है XENFT। XENFT एक जनरल नेम होगा, लेकिन जो सीरीज है एनएफटी की उसका नाम है एपेक्स एक्स यूनिकॉर्न सीरीज, जिसका प्राइस क्या है। मान लीजिए आपको ये जो xen crypto की एनएफटी है इसको mint करना है और ऑलरेडी आप xen crypto के टोकन को mint कर रहे हैं। ओके, मैं आपको पहले वो भी दिखा देता हूं ताकि वो आपको प्रॉपर कंफर्म हो कि कैसे होगा। देखिए, जैसे यहां पर मैं आपको दिखाता हूं xen network, जो ये ऑफिशियल साइट है xen network की, ओके, दो हैं, एक तो xen dot network है, एक है xen crypto dot I O। तो यहाँ पर हम लोग xen dot network open करते हैं क्योंकि यहाँ पर आपको minting और स्टेकिंग दोनों के ऑप्शन दिख जाते हैं। तो सबसे पहले मैं मिंट पर क्लिक करता हूँ और मिंट करने के लिए आपको पता है कि आपको सबसे पहले अपना वॉलेट कनेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पर जाकर सबसे पहले अपना वॉलेट कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो ये मैं अपना वॉलेट अनलॉक कर रहा हूँ by using passcode and now my wallet is connected. अब आप ये देखिए जो मेरा वॉलेट कनेक्ट है, यहाँ पर इस पर्टिकुलर वॉलेट में जो मैंने ethereum चेन को यूज करके minting स्टार्ट की है, इसमें 338 डेज रिमेनिंग है। ये मैंने 400 डेज के लिए की है, यानी कि अप्रॉक्स 400 डेज में I get, I get estimated XEN का जो डिटेल है वो आपके सामने है। ओके, अब यहां पर there is option of staking also, मतलब फाइनली जब मेरी ये मिंट कंप्लीट हो जाएगी तो मैं अगर इसको स्टेक लगाना चाहूं तो स्टेकिंग ऑप्शन भी है। If you want to sell तो आपके जो वॉलेट होगा उस वॉलेट के अंदर definitely you have the option of XEN, आप वहां इजीली ट्रांसफर करके सेल आउट भी कर सकते हैं। लेकिन इस टाइम पर XEN के इस इकोसिस्टम में जो XENFT का रोल है वो आपको समझना जरूरी है। और यहां पर मैं आया XENFT पर। ओके, अब आप ये देखिए, ये है XENFT और यहां लिखा हुआ है XENFT are coming shortly, give them a try on our test net. ठीक है, यहां पर आप देखिए ये जो मिंट न्यू XENFT का ऑप्शन है ये अभी हाईलाइट नहीं है। जब फाइनली XEN के इकोसिस्टम के अंदर XENFT को ऑफिशियली लॉन्च किया जाएगा तो यहां पर आपके पास minting का ऑप्शन होगा। अब मिंट करने से क्या इंपैक्ट होने वाला है वो आपको प्रॉपर अब समझ आएगा। देखिए दिसंबर तेईस के, सॉरी दिसंबर 3 के इस ट्वीट के अकॉर्डिंग अगर आप लोग एक्स यूनिकॉर्न सीरीज एनएफटी को मिंट करते हो तो एक एनएफटी को मिंट करने के लिए you need 10 billion of token. Simple सी बात, आपने सबसे पहले XEN crypto को जो जीरो minting प्रोजेक्ट था minting स्टार्ट की, और मान लीजिए आपको मिंट करने से टोटल जो भी आपने ड्यूरेशन सेट की, किसी ने 30 डेज, किसी ने 100 डेज, किसी ने 200 डेज, किसी ने 400 डेज। ओके, मान लीजिए आपको एक, अ, 50 डेज की minting पे, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं कि आपको मान लीजिए 11 बिलियन टोकन मिल रहे हैं। ओके, अब या तो आप लोग 11 बिलियन टोकन अपने पास रख लो, या फिर XEN crypto की इस एनएफटी को जिसका नाम होगा एक्स यूनिकॉर्न सीरीज एनएफटी, इसको बाय कर लो, इसको मिंट कर लो। मिंट करने का दो बेनिफिट है। पहला, आपके पास एनएफटी आएगी जिसकी फ्यूचर वर्थ हो सकता है बहुत ज्यादा बने, because XEN crypto का जो इस टाइम पर पोटेंशियल है वो बहुत बढ़ता जा रहा है। इस टाइम पर बाइनेंस के सीईओ की तरफ से, इवन बाइनेंस डॉट कॉम की तरफ से XEN crypto मोस्ट डिमांडेबल और मोस्ट स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट माना जा रहा है। दूसरा बेनिफिट क्या होने वाला है, अगर आप मान लीजिए 11 बिलियन टोकन में से 10 बिलियन टोकन को यूज करके मिंट करते हो और एक XENFT को मिंट कर लेते हो, और आपके पास सिर्फ क्या रह गया, 1 बिलियन रह गए, क्योंकि 10 बिलियन तो आपने मिंट कर दिया एनएफटी के लिए।
अब जो आपकी टोटल वैल्यू 11 बिलियन की बननी है ना, उससे कहीं ज्यादा वैल्यू आपकी 1 बिलियन टोकन की बन जाएगी। ये होगा इकोसिस्टम में सबसे बड़ा चेंज। कैसे? minting से आप लोग जानते हो सप्लाई बढ़ती है। अब जब सप्लाई बढ़ेगी तो सप्लाई जिस प्रोजेक्ट की हाईएस्ट बढ़ती जाती है, ट्रिलियंस में पहुंच जाती है, फिर मल्टी ट्रिलियंस हो जाती है, तो उसका कभी भी प्राइस नहीं बढ़ता। ये हर्डल आपने बहुत सारे प्रोजेक्ट में देखी है। लेकिन xen crypto ने देखिए सबसे पहले क्या किया, जब ये स्टार्ट हुआ 8 अक्टूबर को जीरो सप्लाई थी, जीरो टोकन थे, mint होना शुरू हुआ और अचानक से मान लीजिए 1 मिलियन की अगर सप्लाई होगी तो प्राइस 300 तक पहुंच गया था। फिर अचानक से एक ही दिन में मल्टीपल वॉलेट्स कनेक्ट हुए, minting स्टार्ट हुई, तो वो प्राइस बिल्कुल डाउन आके आज आईएनआर के अंदर भी डॉट के बाद आप यहां देखें तो 27 की सीरीज प्रेजेंटली चल रही है। इट मींस 302 के पोटेंशियल का प्रोजेक्ट कम होता होता पॉइंट ट्रिपल जीरो तक पहुंच गया आईएनआर में। क्यों हुआ? Because of supply. Mint हो रहा है, मिलियंस ऑफ वॉलेट कनेक्ट हो गए, minting शुरू हुई तो डेफिनेटली सप्लाई बहुत बढ़ गई और प्राइस डाउन आ गया। अब xen crypto के इकोसिस्टम में क्या नया चेंज आ रहा है? सप्लाई को रिड्यूस करना है, और रिड्यूस करने के लिए क्या करना होता है? बर्न। अब वो बर्न कैसे होगा? जब आप अपने खुद के mint किए हुए टोकन को यूज करेंगे mint करने के लिए xen की एनएफटी, तो जितने मिलियन और बिलियंस ऑफ टोकन आप यूज करेंगे mint करने के लिए, they are going to burn. कमाल देखिए, साफ इसके अंदर लिखा हुआ है, जब आपने 10 बिलियन टोकन को mint किया और उस 10 बिलियन टोकन को mint करके आपने XCNFT ले ली, तो वो होगा burn in this case means irrevocably destroyed from total supply of XEN. जो 10 बिलियन ऑफ टोकन आपने mint किए, जिसकी वजह से सप्लाई बढ़ी, हर पर्सन अगर एक्स यूनिकॉर्न सीरीज को बाय कर लेगा, XCNFT को बाय कर लेगा और बर्न करेगा 10-10 बिलियन ऑफ टोकन, तो सप्लाई कहां रह जाएगी? Supply is going to be burn. और जैसे ही सप्लाई बर्न हुई, सप्लाई रिड्यूस, और जैसे ही सप्लाई रिड्यूस हुई, this token will blast. That's why Twitter पर अगर आप लोग xen का ट्रेंड देखें तो you will see the magic, you will see the most potential कि 2023 के लिए xen crypto एक बहुत बड़ा प्लान्ड अप्रोच के लिए अपने इकोसिस्टम को रेगुलरली डेवलप कर रहा है, जिसके लिए एनएफटी, XCNFT जो है वो एक बहुत बड़ा इंपैक्ट डालने वाली है। और ये एनएफटी बहुत ही जल्दी आने वाले एक या दो दिन के अंदर आपके सामने आने भी वाली है। इसलिए मैंने आपके सामने सबसे पहले इसका ओपन करके दिखाया है ताकि आपको यहां पर कंफर्म हो जाए कि अभी तक वो फाइनली आई नहीं है, लेकिन अभी वो फाइनली है नहीं। जब ये आएगी तो finally you have the minting option highlighted, आप mint करोगे, आपके उसी minting वाले प्रोजेक्ट में से कट के you have the NFT और सप्लाई is completely burn, ऐसा होगा। और ये देखिए कितना जबरदस्त इकोसिस्टम XEN के फाउंडर की तरफ से डेवलप किया गया है। अब यहां पर आप देखिए इनके लेटेस्ट ट्वीट, ये देखिए, ये इन्होंने वन आवर पहले, मतलब मैं ये वीडियो बना रहा हूं अप्रोक्स तीन बजे के आसपास, ढाई से तीन बजे के बीच का टाइम है, सत्ताईस दिसंबर आज ही ये वीडियो बना रहा हूं, तो वन आवर पहले ट्वीट आप देखिए, इस, इस ट्वीट से आप देखिए कि xen crypto के जो फाउंडर हैं वो कितने एक्साइटेड है। आप मल्टीपल इनके ट्वीट्स देखिए, ये देखिए कॉइन गैको पर इस टाइम पर XEN is the number one list of trending cryptocurrency में चल रहा है। वाई? एक तो प्राइस हाइप हो रहा है और इस टाइम पर जो इसका पोटेंशियल है वो जबरदस्त है। और ये देखिए इनके फाउंडर की तरफ से, ये देखिए यहां पर लिखा हुआ है respond with the timeline of final report XENFT is tomorrow, मतलब चार घंटे पहले ये आया है, यानी कि अट्ठाईस दिसंबर कल का जो दिन होगा जब आप XEN डॉट नेटवर्क ओपन करेंगे और आप ओपन करके जब यहां देखेंगे कि आपने mint लगा रखा है और XENFT का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। अट्ठाईस दिसंबर यानी कि कल ऐसा होने वाला है और XENFT आपके लिए अवेलेबल होगी and you have to mint, reduce करो सप्लाई। अगर बाय कर रखा है बहुत अच्छा ऑप्शन है, Sun Crypto मैं आपको बता चुका हूं, इसका प्राइस बहुत आगे तक बढ़ने वाला है और उसी का एग्जांपल आप अभी देख भी सकते हो, ट्वेंटी नाइन थर्टी परसेंट की रिकवरी ऑलरेडी लास्ट ट्वेंटी फोर आवर में हो सकती है। आप लोग बहुत बार पूछते हो ना कि इस प्रोजेक्ट के क्या ये दस पैसे का जा सकता है, बीस पैसे का जा सकता है। मैं आपको डेफिनेटली कंफर्म बोल रहा हूं कि अगर एक एक पर्सन भी एनएफटी को mint करेगा और सप्लाई एक लेवल तक रिड्यूस होगी, ये कहीं भी नहीं रुक सकता, ये वाकई में उस पोटेंशियल तक पहुंच सकता है जो हम बहुत सारे प्रोजेक्ट से एक्सपेक्ट करते रहते हैं। अब यहां पर आप देखिए ये लगातार ट्वीट है और ये सारे ट्वीट हम सबको मोटिवेट करने के लिए और वो बता रहे हैं कि एग्जैक्टली होने के वाला है। ये देखिए ये कहीं ना कहीं पर सेटिंग इंजीनियर की तरफ से फोटो है। ये क्या है, मतलब इंजीनियर्स मिलके सप्लाई को बर्न करेंगे, मतलब ये they have to motivate you कि आप एग्जैक्टली ऐसा करें। और इन्होंने इवन ट्वीट भी किया, ये देखिए there are only hundred X unicorn NFTs, each required ten billion token. अब यहां पर आप देखिए सिर्फ जो मैं आपको एक्स यूनिकॉर्न सीरीज की बात कर रहा हूं, एक्स एनएफटी, उसकी सिर्फ हंड्रेड सप्लाई होगी, हंड्रेड एनएफटी होंगी वो सिर्फ। अब हंड्रेड एनएफटी को मल्टीप्लाई करो टेन बिलियन ऑफ टोकन से, हंड्रेड लोग तो कर ही लेंगे, मिलियंस में वॉलेट है तो सौ लोग तो तैयार बैठे, even I am also ready. यहाँ लिखा हुआ है कि I am ready, देखिए मेरा वोट भी आप देख सकते हैं, मेरा वोट बिल्कुल ब्लू साइन आप यहाँ देख रहे हैं, फिफ्टी परसेंट से ज्यादा लोग रेडी हैं। जो फोर्टी नाइन परसेंट लोग रेडी नहीं है उनसे मुझे लगता है कि कोई बहुत बड़ा फर्क भी नहीं आएगा, because there are only hundred X unicorn NFT. Hundred को मुझे ऐसा लगता है कि अगर कम्युनिटी भी दस बीस को mint करेगी, क्योंकि इन्होंने एक ट्वीट में लिखा है कि एटलीस्ट ये एक को तो खुद भी mint करना चाहेंगे। देखिए यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है आई प्लान टू mint, और यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ कि एटलीस्ट मैं खुद भी अपने पास एक mint करके रखना चाहूंगा, क्योंकि ये खुद जानते हैं, ही is a founder, ये जानते हैं कि इस एनएफटी का आने वाले फ्यूचर में कितना बड़ा प्राइस बन सकता है because of ecosystem. इन्हें ये पता है, इसलिए इन्होंने खुद बोला कि मैं खुद एक एनएफटी को जरूर mint करना चाहूंगा। तो फिफ्टी परसेंट इवन इंक्लूडिंग मी, मेरे पास I have more than twenty wallets, और अगर डायरेक्ट वॉलेट से देखिए अगर ऐसा हुआ कि आ, अगर मैं मिंट की बात करूं कि मेरे पास इतने लगभग अप्रॉक्सीमेट XEN आने हैं, तो किसी मैं वॉलेट में चेक करूंगा कि 10 बिलियन से ज्यादा होंगे और यहां पर XENFT का ऑप्शन और मैं मिंट करूं, अगर वही के वही मेरे चार्ज लग जाएंगे तो क्यों नहीं करेंगे बर्न। तो 100 पीपल होंगे सिर्फ जो 100 NFTs को मिंट करेंगे। और आप सप्लाई देखिए, 100 NFTs multiply by 10 billion of token. Think about the supply reducing, think about the burning impact. और वही इंपैक्ट आपको रिसेंटली, इट्स अ न्यूज जो 28 दिसंबर कल होने वाली है, and look at the price impact today. हो सकता है आने वाले कल में, अगले 24 घंटे में ये प्राइस इससे भी डबल हो जाए। 100 XENFT मेरे हिसाब से it takes only 5 to 10 minutes to mint, और लोग रेडी हैं क्योंकि इतने नंबर ऑफ crypto एनालिस्ट, इतने नंबर ऑफ यूट्यूबर्स, इतने number of crypto influencers interview कर चुके हैं jack levin के साथ कि डेफिनेटली मैं आपको बता रहा हूं कि 100 NFT it takes only 1 minute या 2 मिनट, एक या 2 मिनट के अंदर 100 NFT mint हो जाएंगी पूरे वर्ल्ड में कहीं ना कहीं से। और वो मिंट होते ही जो सप्लाई खत्म होनी है, वो सप्लाई खत्म होते ही इसका प्राइस इंपैक्ट आप खुद देख लीजिएगा। तो आपके पास बाइंग अपॉर्चुनिटी भी है, मिंट अपॉर्चुनिटी भी है, NFT टेकिंग अपॉर्चुनिटी भी है और प्राइस गेनिंग अपॉर्चुनिटी भी है। So this is the overall potential of XEN as well as the best ecosystem potential in the crypto market right now. मैं ये बोलूंगा राइट नाउ, आने वाला टाइम और भी स्ट्रॉन्ग होगा बिकॉज हम लोग कोर चेन की वेट कर रहे हैं और उसके ऊपर भी लेटेस्ट अपडेट लेकर बहुत ही जल्दी Crypto Marg पर आपके सामने आ रहा हूं। So this is overall the latest update for today. But please keep it in mind, you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to invest in crypto, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.